Hello, I am Abida and welcome to my flavours. आज हम सर्दियों में मिलने वाली कच्ची हल्दी की सब्जी बनाएँगे। कच्ची हल्दी सर्दी जुकाम से बचाने के साथ साथ आपकी ओवरऑल इम्यूनिटी को भी बढ़ाती है। आज की इस हल्दी की सब्जी को हम एक बहुत ही स्पेशल तरीके से बनाएँगे। इस हल्दी की सब्जी को हम कई सारी वेजिटेबल्स के साथ और घी में बनाएँगे, जिससे कि इसका टेस्ट और इसके हेल्थ बेनिफिट्स और भी बढ़ जाएँगे। तो आइए जल्दी से हमारी मिक्स वेजिटेबल haldi korma या हल्दी की सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करें और अपने कमेंट्स और फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। हल्दी की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम कच्ची हल्दी ली है। कच्ची हल्दी अदरक की तरह दिखती है, पर ये पीले कलर की होती है। अब इस कच्ची हल्दी को हम अच्छे से धो लेंगे और उसके बाद इसे इस तरह से छील लेंगे। अब इस छिली हुई और धुली हुई हल्दी को हम कद्दूकस कर लेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ इस कच्ची हल्दी को कद्दूकस कर लिया है। अब हम इस कद्दूकस करी हुई हल्दी से उसका रस अलग कर लेंगे। तो उसके लिए हम एक बाउल लेंगे और उस पर इस तरह की एक जाली रख लेंगे और अब इस हल्दी को हम इस तरह से निचोड़ते हुए उसका रस निकाल लेंगे। तो देखिए, यहाँ हमने कद्दूकस करी हुई हल्दी से उसका रस निकाल कर इस बाउल में कलेक्ट कर लिया है। अब हमारे पास जो ये हल्दी का निकला हुआ रस है, इसके अंदर हम सब्जी में डलने वाले मसाले ऐड कर लेंगे। तो इसमें सबसे पहले मैं डाल रही हूँ एक कप थिक दही। यह लगभग 200 ग्राम दही है। दही के बाद इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टेबलस्पून धनिया पाउडर। अब इन सभी मसालों को हम हल्दी के रस में मिक्स कर लेंगे। अगर अभी तक आपने my flavours को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके साइड में दिए बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि आपको मेरी सभी वीडियो के अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो यहाँ हमारा सब्जी में डलने के लिए मसाले का पेस्ट बनकर तैयार है। इसे हम एक बार के लिए साइड में रख देते हैं। आइए अब हम हल्दी की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। हल्दी की सब्जी बनाने के लिए हम एक पैन में डालेंगे लगभग 200 ग्राम देसी घी। आप इस सब्ज़ी को तेल में भी बना सकते हैं, पर चूँकि हल्दी की तासीर बहुत गर्म होती है, इसलिए इसे हमेशा घी में बनाया जाता है। जब घी मेल्ट हो जाएगा तब इसमें हम लगभग 150 ग्राम या तीन मीडियम साइज़ के प्याज बिल्कुल बारीक चॉप करे हुए डाल देंगे। अब हम इन प्याज़ों को हल्का सा नरम होने तक मीडियम से हाई फ्लेम पर पकाएँगे। देखिए, प्याज हल्के से ट्रांसपेरेंट होने लग गए हैं। अब इसमें हम लगभग 150 ग्राम बारीक चॉप करी हुई फूल गोभी डाल देंगे। फूल गोभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे हम लगभग एक से दो मिनट या हल्का सा नरम होने तक पका लेंगे।
इस हल्दी की सब्जी को बनाने का प्रोसेस थोड़ा सा अलग है, तो प्लीज़ अगर आप इस सब्ज़ी को जब भी बनाएं तो इसके प्रोसेस और मेजरमेंट को पूरी तरह से फॉलो करें, तभी आप इस सब्ज़ी के टेस्ट को अच्छे से एंजॉय कर सकेंगे। अब इस सब्ज़ी में हम डालेंगे लगभग 150 ग्राम फ्रेश मटर। मटरों को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पैन पर ढक्कन लगाकर अब इस सब्ज़ी को हम लगभग पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएंगे और इस सब्ज़ी में हम ऐड करेंगे 100 ग्राम बिल्कुल बारीक चॉप करी हुई हरी मिर्च और साथ ही इसमें हम डालेंगे लगभग एक टीस्पून या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक और हरी मिर्च को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर बिल्कुल बारीक चॉप करे हुए। टमाटरों को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पैन पर ढक्कन लगाकर सब्ज़ी को टमाटर नरम होने तक और पकने देंगे। लगभग दो मिनट बाद या जब आपको लगे कि टमाटर हल्के नरम होने लग गए हैं, तब हम इस सब्ज़ी में हमारी रस निकली हुई और कद्दूकस करी हुई हल्दी डाल देंगे। हल्दी को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब पैन पर फिर से ढक्कन लगाकर हल्दी को नरम होने तक पकने देंगे। लगभग दो तीन मिनट बाद या जब आपको लगे कि सब्ज़ी से उसका पानी खुश्क होने लग गया है, तब उस स्टेज पर हम इस हल्दी की सब्ज़ी में हमारे हल्दी का रस और उसमें डले हुए मसालों का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस सब्ज़ी को हल्दी नरम होने तक पकने देंगे। लगभग पाँच से सात मिनट बाद या जब आपको लगे कि हल्दी और मटर लगभग 90% तक कुक हो चुके हैं, तब उस स्टेज पर इस हल्दी की सब्ज़ी में हम लगभग एक टेबलस्पून फ्रेशली कुटा हुआ लहसुन डाल देंगे। लहसुन को सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इस हल्दी की सब्ज़ी को हम पूरी तरह से पानी ड्राई होने और घी छूटने तक पका लेंगे। ये देखिए, हमारी हल्दी की सब्ज़ी से घी पूरी तरह से छूट गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें फ्रेशली चॉप करा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो लीजिए, हमारा मिक्स वेजिटेबल haldi ka korma बनकर तैयार है। सर्दियों में हेल्दी और फिट रहने के लिए आप इस सब्ज़ी को रोज़ खाने के साथ थोड़ा-थोड़ा लीजिए। आप इस हल्दी की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको ये कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। See you next time with a new recipe. Till then have a flavourful eating.